Hello everyone, this is Payal Tiwari, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम हमारा सेकेंड पोएम पढ़ने वाले हैं, जो है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ यानी मेरे गीत, जिसके राइटर, जिसके पोएट हैं Walt Whitman. तो Walt Whitman, इनका जन्म हुआ था 1819 में और इनका डेथ हुआ था 1892 में। द पीपल्स पोएट यानी लोगों के कवि is perhaps the most individualistic literary figure that America has ever produced. यानी अमेरिका के जितने भी पोएट हैं, ठीक है, उनमें सबसे इंडिविजुअलिस्टिक पोएट थे कौन? Walt Whitman. अब देखिए, लिटरेरी फिगर कहने का मतलब है कि साहित्य के क्षेत्र में सबसे विशिष्ट कवि थे, अमेरिका के सबसे विशिष्ट कवि Walt Whitman थे, ठीक है। He began working as a carpenter before his twelfth birthday, यानी अपने ट्वेल्थ बर्थडे के पहले तक वो कारपेंटर के रूप में काम कर रहे थे, यानी बढ़ई का काम करते थे। He also worked as a printer, teacher and editor and was volunteer nurse during the civil war. ठीक है, यानी Walt Whitman ने प्रिंटर के रूप में भी कार्य किया था, टीचर के रूप में भी कार्य किया था और एडिटर यानी संपादक के रूप में भी कार्य किया था। और जब सिविल वार हुआ था अमेरिका में, तब उन्होंने वॉलंटियर नर्स यानी जो लोग जो घायल हुए रहते हैं उनका जो हेल्प करने जो जाता है, तो वॉलंटियर नर्स के रूप में भी उन्होंने कार्य किया था। Whitman's poetry, all of which is collected in Leaves of Grass, is known for its free rhymes and lack of rhymes. यानी Walt Whitman के जितने भी पोएम हैं वो सब कहाँ कलेक्ट हैं? लीव्स ऑफ ग्रास, यानी एक बुक है लीव्स ऑफ ग्रास जिसमें Walt Whitman की जो सारी कविताएँ हैं वो उसमें संग्रहित हैं और वो जानी जाती हैं फ्री राइम में। जैसे दे, जैसे देखिए, ऐसे तो नॉर्मल किसी पोएम में राइमिंग वर्ड होते हैं, जैसे टाइम टाइड, ठीक है, तो ऐसे राइमिंग वर्ड Whitman के पोएम में नहीं होते थे, ठीक है, या तो बहुत कम होते थे या तो नहीं होते थे। तो इसी के चलते इनका जो पोएम था वो फेमस था, ठीक है। Whitman first published at his own expense in 1855, यानी Whitman ने, Walt Whitman ने अपनी सबसे पहली जो कविता थी वो अपने खर्चे पे 1855 में उसको पब्लिश करवाया। However, the free form of the poems and the joyful dedications to the importance of the individual were not well received at first. यानी Walt Whitman की जो पोएम्स थी जिनमें फ्री फॉर्म था, कहने का मतलब है कि जो राइम, उसमें राइमिंग नहीं थी, थी भी तो उतनी ज़्यादा नहीं थी, और वो अपने पोएम में किस चीज़ को, मतलब उनका जो समर्पण था किस चीज़ के लिए, इम्पोर्टेंस ऑफ द इंडिविजुअल, यानी खुद का वैल्यू बताना। देखिए ये इंडिविजुअलिस्टिक पोएट हैं, यानी ये खुद को सेलिब्रेट करते हैं, खुद को ही प्रेजेंट करते हैं, यानी ये खुद में जीते हैं, सेल्फ लव है इनमें, ठीक है। तो वो चीज़ें इनके पोएम में भरी होती थी और जिसे पहले उतना रिस्पेक्ट नहीं मिला, लोगों ने नहीं अपनाया, पोएम को लाइक नहीं किया। In fact his collection of poems cost Whitman his job as it was taken to be obscene. यानी ये जो पोएम जो पब्लिश कराते थे, पोएम लिखते थे Walt Whitman, इन इसकी वजह से उनको अपनी जॉब खोनी पड़ी और क्योंकि इनके जो पोएम थे उनको ऑब्सीन समझा जाता, समझा जाता था। ऑब्सीन मतलब जिसका कोई वैल्यू ना हो, लोग वैल्यू नहीं करते थे उस टाइम तक इनके पोएम का। इन 1881, 1881 में आफ्टर मैनी एडिशंस, यानी बहुत सारे एडिशंस करने के बाद, यानी बहुत सारे सुधार करने के बाद इनके जो पोएम थे लीव्स ऑफ ग्रास, यानी इनका जो पूरा कलेक्शन था पोएम का, finally found a publisher willing to print it uncensored. यानी फाइनली कोई पब्लिशर रेडी हुआ इनका जो कलेक्शन था पोएम का लीव्स ऑफ ग्रास, इसको प्रिंट करने के लिए अपने सेंसरशिप पे। कहने का मतलब है कि इनका पैसा उसमें नहीं लगता, वो खुद के खर्चे पे उसे पब्लिश कराना चाहता था। Translation of this collection were enthusiastically received in Europe, यानी और इनके जो पोएम के जो ट्रांसलेशंस थे इन्हें बहुत ही उत्साहपूर्वक यूरोप, यूरोप के लोगों द्वारा सराहा गया और अपनाया गया, यानी यूरोप के लोगों ने बहुत लाइक किया इनके पोएम्स को। But Whitman remained relatively unappreciated in America, लेकिन अब भी अमेरिका के लोगों द्वारा प्रशंसा नहीं की जा रही थी इनके पोएम की। It was only after his death that he could win appreciation in America for his, for his original and innovative expression of American individualism. यानी ये सिर्फ उनके मरने के बाद हुआ, यानी Walt Whitman के डेथ के बाद अमेरिका के लोगों ने उनके पोएम को अप्रिशिएट किया और उनके पोएम की जो ओरिजिनलिटी थी, यानी उनका पोएम ओरिजिनल था, कहीं से कॉपी किया गया, गया, किया गया नहीं था, इनके खुद के थॉट्स थे और इनोवेटिव यानी नए तरीके के थे, ठीक है। जैसे कि मैंने पहले बताया उसमें राइमिंग नहीं थी, यानी थोड़ा अलग तरीके से वो अपना पोएम लिखते थे और इसकी वजह से अमेरि-, अमेरिका के लोगों ने भी उसे अपनाया और बहुत पसंद किया, लेकिन तब तक Walt Whitman की डेथ हो चुकी थी। His important works include Leaves of Grass 1855 and Drum Taps 1866। यानी इनके जो बहुत महत्वपूर्ण जो वर्क हैं, जो रचनाएँ हैं, उनमें शामिल है लीव्स ऑफ ग्रास जो 1855 में पब्लिश हुई थी एंड ड्रम टैप्स जो 1866 में पब्लिश हुई थी। सो, अब हम पोएट का इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं, अब आइए हम अपना पोएम स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए, ये जो पोएम है ये 52 लाइंस का है, मतलब एक्चुअली ये पोएम 52 लाइंस का है, बट हमारे सिलेबस में, ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में ये सिर्फ, अ, 13 लाइन का दिया गया है, यानी उसमें का जो फर्स्ट सेक्शन था वो हमारे सिलेबस में दिया गया है और ये पोएम 13 लाइन का है हमारे बुक में जो दिया गया है, जिसे हमें पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पोएम को। पहले ही हम जान चुके हैं कि Walt Whitman इंडिविजुअलिस्टिक कवि थे, पोएट थे, मतलब वो खुद को सेलिब्रेट करते थे और मतलब सेल्फ लव कूट कूट के भरा हुआ था उनके अंदर, ठीक है, खुद में ही मस्त रहना, इस टाइप के थे वो। अब आइए पोएम देखते हैं। I celebrate myself and sing myself. Poet कहते हैं, Walt Whitman कहते हैं कि मैं खुद में खुशी मनाता हूँ, यानी उनको खुशी मनाने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद को सेलिब्रेट करता हूँ एंड खुद की मतलब गीत गाता हूँ, एंड सिंग माई सेल्फ, और खुद से गाता हूँ, यानी मैं खुद में ही मस्त रहता हूँ, मुझे खुश रहने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं, मैं खुद को सेलिब्रेट करता हूँ और खुद को गाता हूँ। And what I assume you shall assume. Writer कहते हैं, सॉरी पोइट कहते हैं कि जो मैं मानता हूँ और जो मैं मानता हूँ, जो मेरी सोच है वो आपकी भी सोच होगी, ठीक है। For every atom belonging to me as good belongs to you, कि हर एक चीज़, हर एक कतरा जैसे मुझसे मतलब बिलोंगिंग है, जैसे मुझसे संबंधित है, उतने ही अच्छे से हर एक चीज़ आपसे संबंधित है। यानी यहाँ ब्रदरहुड की जो मतलब फीलिंग्स है ये दिखा रहे हैं पोइट कि मतलब हम लोग अलग-अलग नहीं हैं, कि जो चीज़ मुझसे जितनी संबंधित है, कोई भी चीज़ उतनी ही आपसे भी संबंधित है, ठीक है। I loaf and invite my soul. Loaf मतलब भटकना, कहने का मतलब है कि मस्त होके घूमना फिरना। तो I loaf and invite my soul, तो मैं भटकता हूँ, मैं घूमता फिरता हूँ और मतलब खुद से मिलता हूँ। इनवाइट माई सोल मतलब खुद से मिलता हूँ, खुद को फील करता हूँ और घूमता फिरता हूँ। आई लीन, लीन मतलब लेट के आराम करना, मैं आराम करता हूँ। And loaf at my ease, और खुद की सहूलियत के हिसाब से, यानी मेरा जहाँ मन करता है मैं घूमता फिरता हूँ, आराम करता हूँ। Observing a spear of summer grass, spear मतलब होता है नोक। जैसे आप ध्यान दीजिएगा कि गर्मी के दिनों में घास जो है वो थोड़े सूख सूख जाते हैं। अगर आप किसी गार्डन में भी जाएं तो वहाँ के घास थोड़े सूखे होते हैं और उनका जो मतलब टिप है वो आपको थोड़ा सा चुभेगा, ठीक है। गर्मी के दिन में अगर आप, अ, खाली पैर चलेंगे उस ग्रास पे तो आपको उसकी जो नोक है वो चुभेगी। तो वही राइटर कह रहे हैं, अ, पोइट कह रहे हैं कि मैं क्या कि-, मैं क्या कर रहा हूँ, लेट गया हूँ, घूम फिर रहा हूँ खुद की सहूलियत के हिसाब से, जहाँ मेरा मन कर रहा है मैं घूम फिर रहा हूँ। और समर ग्रास, गर्मी में जो घास होते हैं, उनके स्पीयर, उनके चुभन को मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, उनका अनुभव कर रहा हूँ, ठीक है। माई टोंग यानी मेरी जो ज़बान है, यहाँ टोंग मतलब जीभ नहीं होगा, ज़बान होगा। मेरी जो ज़बान है, every atom of my blood यानी मेरे खून का हर एक कतरा, फॉर्म्ड फ्रॉम दिस सॉइल, इस मिट्टी से बना है। यहाँ देखिए इस लाइन में जो पोएट हैं वो पेट्रोटिज्म को दिखा रहे हैं, यानी उनका जो लव है अमेरिका के प्रति उसको दिखा रहे हैं। कह रहे हैं कि मेरी जो ज़बान है और मतलब ज़बान, ज़बान क्या, मेरे खून का हर एक जो कतरा है वो इस मिट्टी से बना हुआ है और एंड दिस एयर, और इन हवाओं से बना हुआ है, ठीक है। Born here of parents, born here from parents the same and their parents the same. देखिए राइटर कह रहे हैं कि मेरे जो माता पिता हैं वो भी यहीं जन्म लिए हैं और मेरे माता पिता के जो माता पिता हैं वो भी यहीं जन्म लिए हुए हैं और उनके जो माता पिता हैं वो भी सेम हैं, यानी वो भी यहीं पे जन्म लिए हैं। यानी जो पोएट है वो ये दिखा रहे हैं कि हम लोग अलग-अलग नहीं हैं, कि हम लोग मतलब एक ही खून है, हम हम लोग मतलब भाई बंधु हैं, ठीक है। ये यहाँ ये चीज़ दिखा रहे हैं, ब्रदरहुड की भावना दिखा रहे हैं पोएट कि मतलब हम लोग सेम पेरेंट्स से बिलोंग करते हैं। कि अगर आप मतलब जड़ तक जाइएगा कि मेरे मम्मी पापा उन, उनके मम्मी पापा उनके मम्मी पापा, तो लास्ट में जाके आपको क्या मिलेगा कि हम सब जो हैं वो एक ही माता पिता के संतान हैं, ठीक है। नेक्स्ट लाइन देखिए, I now thirty seven years old in perfect health begin, यानी कि मैं, यानी जो राइटर हैं Walt Whitman, जब ये पोएम जो लिखे हैं ये पोएट Walt Whitman, तो वो थर्टी सेवन ईयर्स के हैं, तो वही लिख रहे हैं कि I now thirty seven years old in perfect health begin, कि मैं अभी थर्टी सेवन ईयर्स का हूँ और मेरा जो हेल्थ है वो एकदम परफेक्ट है, यानी उनका स्वास्थ्य जो है वो एकदम ठीक है, एकदम परफेक्ट है। Hoping to cease not till death, और मैं मौत तक ना रुकने की आशा करता हूँ। कहने का मतलब है कि राइटर, सॉरी पोएट ये आशा करते हैं कि वो अपने मौत तक हमेशा ऐसे ही एक्टिव रहेंगे और हेल्थ वाइज हमेशा परफेक्ट रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट लाइन देखिए, creeds and schools in abeyance, ठीक है। अबेयंस मतलब सरेंडर कर देना, उनको माने भूल जाना। क्रीड्स मतलब होगा कि जैसे माहौल में आप पले बड़े हैं, जो आपकी भाषा है, जो आपका रहन सहन है ये। और स्कूल्स मतलब होगा कि आपने क्या सीखा है अपने लाइफ में, ये सब, यानी आपकी जो सोच है। तो राइट, सॉरी, तो पोइट कह रहे हैं कि आपके जो क्रीड्स हैं, आपके जो स्कूल्स हैं, इन्हें आप परे रखिए, ठीक है। यानी इनको आप थोड़ी देर के लिए सरेंडर कीजिए, थोड़े देर के लिए इससे फ्री होइए। Retiring back a while sufficed at what they are but never forgotten.
पोइट कह रहे हैं कि कुछ देर के लिए इन सब चीज़ों को दूर फेंकिए, क्रीड्स एंड स्कूल्स को थोड़ी देर के लिए दूर फेंकिए और आप मतलब इससे संतोष मत होइए कि मतलब आपको बस इतनी की ज़रूरत है और इतना जानना आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। I harbour for good और बैड। अब देखिए पोएट कह रहे हैं कि मैं जो हूँ वो सही या गलत दोनों में विश्वास रखता हूँ। हार्बर मतलब बिलीव करना, मैं सही गलत दोनों में विश्वास रखता हूँ। I permit to speak at every hazard, hazard मतलब डिफ़िकल्टी, कोई भी परेशानी, कि मैंने खुद को ये इजाज़त दे दिया है कि मतलब मैंने ये निश्चय कर लिया है कि मैं कोई भी चीज़ सही हो या गलत हो या कोई भी डिफ़िकल्ट, अगर कोई भी परेशानी आ जाए तो मैं वहाँ अपनी आवाज़ उठाऊँगा, मैं यहाँ, मैं वहाँ खड़ा होऊँगा, ठीक है। Nature without check with original energy, जैसे कि जो नेचर होता है वो अपनी औ-, अ, मतलब ओरिजिनल एनर्जी के साथ हमेशा आगे बढ़ता रहता है, वो कभी रुकता नहीं है। जो प्रकृति है वो एक नए उत्साह के साथ हमेशा मतलब बदलाव करती रहती है, आगे बढ़ती रहती है। वैसे ही मैं हमेशा नेचर जैसा मतलब एनर्जेटिक होके हर कार्य में खड़ा रहूँगा और हर चीज़ में खुद को सेलिब्रेट करूँगा। तो यहाँ जो पोएट है, ये पोएम हमारा कंप्लीट हो गया और इस पोएम में पोएट जो है वो सेल्फ लव को डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। खुद को सेलिब्रेट कर रहे हैं, खुद के लिए गा रहे हैं, खुद को एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ एक एटीट्यूड भी है सेल्फ लव का कि मतलब मुझे खुश रहने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं है। और सच पूछिए तो हर इंसान में ये चीज़ होनी चाहिए, यानी सेल्फ लव, कि जब आप खुद को मतलब नहीं जानेंगे तो फिर आप दूसरे को कैसे जानेंगे। तो आपको पहले खुद में पहचानना है, खुद को पहचानना है और खुद में खुश रहना, खुद में जीना सीखना होगा। सो आई होप ये पोएम मतलब बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको भी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, पोएम समझ में आई, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और उस पर कमेंट कीजिए। सो थैंक्स एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।